हम Aloo Bonda बनाते हैं, बाहर से अच्छी कोटिंग नहीं आती है बेसन की तो इस तरह से आप बना के देखिए, कोटिंग भी अच्छी आएगी, अच्छा क्रंच आएगा। और अगर आप सीखना चाहते हैं वीडियो को बिना स्किप के लास्ट से जरूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे मैंने दस से बारह लहसुन की कलियाँ ली है, एक बड़ा सा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया है और चार हरी मिर्च का यूज़ करेंगे तीखा करने के लिए। और इसके बाद यहाँ मैंने ग्राइंडर जार लिया है, लहसुन को छोटे छोटे टुकड़ों में काट के मैंने जार में डाल दिया है। अदरक को भी इसी तरह से काट के डालना है। अदरक और लहसुन को आपने ना दरदरा सा पेस्ट बना लेना है। और जो हरी मिर्च है, हरी मिर्च को आपने साथ में पीसना नहीं है, उसको अलग से काट लीजिए। ये देखिए इस तरह से। और चार यहाँ पे मैंने बड़े साइज के उबले हुए आलू लिए हैं, इनको या तो आप मैश कर लीजिए या फिर आप इनको ना कद्दूकस कर लीजिए। यहाँ पे मैंने नॉनस्टिक पैन लिया है, एक बड़ा चम्मच उसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को अच्छी तरह से आप यहाँ पे गर्म कर लीजिए। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा इसके बाद आपने इसमें एक छोटा चम्मच साबुत जीरा ऐड करना है, एक छोटा चम्मच आप इसमें सरसों के बीज ऐड कीजिए और गैस की फ्लेम इसके बाद आपने मीडियम कर देनी है। सरसों के बीज और जीरे को थोड़ा सा आप यहाँ पे चटकने दीजिए। ये देखिए जैसे चटकना शुरू हो जाएंगे इसके बाद आपने इसमें ना करी पत्ता ऐड करना है। तो करी पत्ता को मैंने साबुत नहीं डाला है, थोड़ा काट के डाला है यहाँ पे। और गैस की फ्लेम आपने मीडियम कर देनी है। मीडियम फ्लेम में आपने करी पत्ता को भी थोड़ा सा यहाँ पे पका लेना है, जैसे थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा। इसके बाद आपने जो अदरक, लहसुन और हरी मिर्च रखे होंगे क्रश करके वो ऐड कर देने हैं। और गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम टू हाई कर देनी है। अदरक लहसुन को भी अच्छी तरह से यहाँ पे पका लीजिए ताकि इसका जो कच्चा टेस्ट है ना वो खत्म हो जाए। और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है क्योंकि जो पेस्ट होता है ना ये कढ़ाई से चिपकना शुरू हो जाता है। तो देखिए कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है। थोड़ा सा मैं इसमें प्याज भी ऐड कर रहा हूँ, अगर आप प्याज नहीं खाते हैं स्किप कर सकते हैं। तो प्याज को हाई फ्लेम में आपने ना डेढ़ से दो मिनट तक यहाँ पे पका लेना है ताकि इसका कच्चा टेस्ट खत्म हो जाए और इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो भी कम हो जाए यहाँ पे। तो देख सकते हैं प्याज हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। इसके बाद आपने इसमें मसाले ऐड करने हैं। तो आधा छोटा चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कीजिए, थोड़ा सा आपने इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड करना है और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और कोई भी एक्स्ट्रा मसालों का यूज़ यहाँ पे नहीं किया जाता है। तो क्या देखिए हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को भी प्याज के साथ मिक्स कर लीजिए, थोड़ी देर पका लीजिए। इसके बाद आपने इसमें आलू ऐड कर देने हैं। तो आलूओं को देखिए मैंने कद्दूकस करके ऐड किया है, आप इनको मैश करके भी डाल सकते हैं। और गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने एकदम लो कर दी है। अच्छी तरह से आलूओं को तड़के के साथ मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद आपने इसमें ना नमक ऐड करना है। तो आधे से थोड़ा सा ज़्यादा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कीजिए। खट्टा करने के लिए आप इसमें आमचूर पाउडर ऐड कीजिए एक छोटा चम्मच, और नमक और आमचूर पाउडर को भी मिक्स कर लीजिए। अब कई बार क्या होता है कि आलू बॉयल करते टाइम गीले हो जाते हैं। अगर आपके आलू बॉयल करते टाइम गीले हो जाएँ तो आपने ना तड़का आलूओं में मिक्स कर देना है। आलूओं को ज़्यादा पकाना नहीं है। अगर आपके आलू थोड़े ड्राई जैसे हैं ना तो आप इनको ना कम से कम डेढ़ से दो मिनट तक यहाँ पे हाई फ्लेम में पका लीजिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आलूओं को तड़के के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अच्छे से मैश भी कर लिया है। तो ये हमारा Aloo Bonda का जो मसाला है तैयार हो चुका है। इसके बाद इसको बॉल में निकाल लीजिए और इसको आपने ना ठंडा कर लेना है। बहुत ही टेस्टी मसाला बनके तैयार होता है ये। अब यहाँ मैं चीज़ स्टफ कर रहा हूँ तो मोज़रेला चीज़ ली है मैंने थोड़ी सी। इसके अपने छोटे छोटे ना बॉल बना लेने हैं। अगर आपके पास चीज़ ना हो आप इसको स्किप कर दीजिए, पर चीज़ डाल के आप ये Aloo Bonda बनाएंगे ना टेस्ट देखिएगा क्या ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे देखिए कम से कम दस से बारह पीस मैंने चीज़ के बना लिए हैं और इसके बाद हमारा आलू का जो मसाला है वो भी यहाँ पे ठंडा हो चुका है। तो यहाँ पे आपने ना छोटे छोटे बॉल बनाने हैं, देखिए इस तरह से, और हाथों को थोड़ा गीला कर लेना है ताकि मसाला हाथ से ना चिपके। और देख सकते हैं इस तरह से आप ना चीज़ स्टफ़ कर दीजिए इसके अंदर और फिर से आप इसको राउंड कर लीजिए। तो इस तरह से सारे के सारे बॉल आपने पहले ना बना लेने हैं, सब में चीज़ स्टफ़ कर देनी है। तो यहाँ पे देखिए 10 से 12 पीस मैंने Aloo Bonda के बना लिए हैं, चीज़ में मैंने स्टफ़ कर दिया है। इसके बाद आपने बैटर बनाना है। एक बाउल ले लीजिए, उसमें डेढ़ कप बेसन ऐड कर दीजिए। बारीक वाले बेसन का आपने यूज़ करना है। आधा चम्मच आपने इसमें नमक ऐड करना है और थोड़ा सा आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कीजिए, इससे अच्छा कलर आता है Aloo Bonda में। और थोड़ी सी मैंने इसमें अजवाइन भी ऐड की है, अजवाइन डाइजेशन के लिए बड़ी होती है। और अच्छा क्रंच लाने के लिए एक बड़ा चम्मच आपने इसमें चावलों का आटा ऐड कर देना है। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो जब भी आप बैटर बनाएं, पानी आपने थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, क्योंकि जो घोल बनाया जाता है थोड़ा सा थिक बनाया जाता है, पतला नहीं बनाना है आपने ज़्यादा। और थोड़ा सा आप इसमें ना बेकिंग पाउडर ऐड कर दीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा, और अच्छी तरह से पानी के साथ ना बेसन को मिक्स कर लीजिए। ये देखिए अच्छी तरह से फेंटना है, कम से कम दो से तीन मिनट तक यहाँ पे बिस्कर चलाते रहिए या फिर हाथ से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। फिर आपने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करना है। तो पहले थिक घोल तो बनाते हैं ताकि बेसन के लम्स ना बने और उसके बाद आप इसको थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। तो क्या देखिए यह हमारा जो है Aloo Bonda बनाने का जो बैटर है वो घोल है वो तैयार हो चुका है। इस तरह से आप थिक घोल बनाइए। अब इसके बाद जो आपने आलू के बॉल बना के रखे होंगे, एक एक करके आपने ऐड करना है, इकट्ठे पीस नहीं डाल देने हैं। और ये देखिए चम्मच की सहायता से इसके ऊपर बैटर डालिए इस तरह से। पहले आपने ना एक पीस चेक कर लेना बना के कि अच्छी कोटिंग आ रही है नहीं आ रही है। तो देखिए ऑयल का टेम्परेचर आपने ना मीडियम रखना है, ज़्यादा गर्म गर्म तेल में नहीं डालना है, तभी अच्छा क्रंच आता है। अगर इसको आप आराम से पकाएंगे तो देख सकते हैं अच्छी कोटिंग आ रही है, तो आपका गोल एकदम परफेक्ट है। अब इसके बाद आपने Aloo Bonda ना फ्राई कर लेने हैं। तो क्या देखिए अब मैं इनको हाथ से ही फ्राई करने के लिए डाल रहा हूँ। अगर आप चम्मच का यूज़ करना चाहते हैं वो तरीका मैंने आपको बता दिया, चम्मच से भी आप इनको डाल के फ्राई कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए पाँच से छः पीस मैंने फ्राई करने के लिए डाल दिए हैं। अब गैस की फ्लेम आप ना मीडियम से हाई कर दीजिए और इनको कम से कम ना दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम में यहाँ पे पकने दीजिए। और बोंडा फ्राई करते टाइम एक्स्ट्रा जो बैटर निकल जाता है साइड में, इसको आप बूंदी में यूज़ कर सकते हैं, कड़ी बनाते हैं ना कड़ी में यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आपने इनको कम से कम तीन मिनट तक फ्राई होने देना है। देख सकते हैं हल्का सा कलर आ चुका है। इसके बाद आप इनको निकाल लीजिए। एक बार में पूरी तरह से फ्राई नहीं करना है, जब आप इनको दो बार में फ्राई करेंगे एक अच्छा क्रंच आता है। और देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारे पीसेस जो है हाफ फ्राई कर लिए हैं। आप इनको हाफ फ्राई करके स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी आपने खाना हो Aloo Bonda तो इनको दोबारा से डीप फ्राई कर लीजिए। और यहाँ पे मैं थोड़ी सी हरी मिर्च भी साथ में सर्व करूँगा। तो पाँच से छः आपने हरी मिर्च लेनी है, उनमें बीच में कट लगाने हैं और कट लगा के आपने इनको ना फ्राई कर लेना है। तो इनको आप Aloo Bonda के साथ में सर्व कर सकते हैं। अब जो पीसेस हमने फ्राई करके रखे थे इनको आपने फिर से फ्राई करना है। और जब आप इनको दोबारा से फ्राई करेंगे, गैस की फ्लेम आपने मीडियम करनी है और मीडियम फ्लेम में कम से कम चार से पाँच मिनट तक इनको फ्राई होने दीजिए। इतनी देर में इनके अंदर जो हमने चीज़ स्टफ किया है वो मेल्ट हो जाएगी और इनके बाहर से एक अच्छा क्रंच आ जाएगा। तो अच्छा कलर आने तक आप इनको फ्राई कर लीजिए। ये देखिए हमारे Aloo Bonda जो है अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया इनमें क्रंच भी आ चुका है और अच्छा कलर भी आ चुका है। आप इनको गर्मा गर्म सर्व कर दीजिए। सर्व करने के लिए आप मिंट सॉस का यूज़ कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे साथ में टमाटो सॉस भी सर्व इसके साथ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए।